सो स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर चला हुआ था गेटिंग टू नो plants, जिसके अंदर हम क्या है plants के बारे में जानने की कोशिश कर रहे थे। उसके अंदर के जो जो उसके डिफरेंट टाइप्स ऑफ पार्ट्स होते हैं, कितने टाइप के हमारे plants होते हैं, उनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं, क्या क्या उनके हमारे बेनिफिट्स होते हैं, उन सबको हम डिस्कस कर रहे थे। फर्स्ट वीडियो में हम डिस्कस कर चुके थे कि टाइप्स कितने होते हैं plants के, कि कितने टाइप्स के प्लांट होते हैं, कितने टाइप्स के, थ्री टाइप्स के थे। वो किसके अकॉर्डिंग थे, वो हमारे साइज के अकॉर्डिंग थे। वो थे हमारे जैसे श्रब्स, हर्ब्स और ट्रीज। ये तीन टाइप्स के हमने क्या है ट्रीज डिस्कस किए थे। फिर नेक्स्ट वीडियो में क्या है, हमने उनके जो लीफ पत्ते थे उनके बारे में डिस्कस किया था। पत्ते, स्टेम, क्या क्या उनके लीव्स का फंक्शन क्या होता है, क्या क्या प्लांट को बेनिफिट होता है, डिफरेंट टाइप्स के प्लांट। फिर पिछली वीडियो में हम उसकी जो रूट्स होती हैं, क्या रूट्स, जड़ें, उसको डिस्कस करके आ चुके हैं। और इस वीडियो में आपको पता लग, लग ही गया होगा कि हम किस चीज को आगे अब डिस्कस करने वाले हैं, वो है हमारा फ्लावर की। किसको? फ्लावर की। तो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका मेंटर सागर और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Edumania पर। सो let's begin. तो क्या है फ्लावर? अब फ्लावर क्या होता है भाई? फूल होता है, बहुत दिखने में प्यारा होता है, सुंदर लगता है ना, खुशबू आती है। अलग-अलग ट्रीज के अलग-अलग plants पर अलग-अलग डिफरेंट टाइप्स के, डिफरेंट स्टाइल्स के, डिफरेंट डिजाइन्स के क्या है फ्लावर आते हैं। अब इनका फ्लावर्स का मेन पर्पस क्या होता है, क्यों आते हैं ये फ्लावर्स, कि क्यों आते हैं। अब फिर इसके जो स्ट्रक्चर है हम उसको भी डिस्कस करेंगे। आप देखते होंगे कि अलग-अलग कलर्स के फ्लावर होते हैं जो दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं ना। तो ये सब क्या है, क्यों इनका ऐसे कलर होते हैं? क्योंकि फ्लावर, अगर फ्लावर के अंदर कोई कलर नहीं होता तब भी तो वो अपना काम कर सकता है, लेकिन जो कलर है अब इतने ब्राइट कलर के, इतने सुंदर कलर के, इतने और ऊपर से उनमें से खुशबू भी आती है, तो वो क्यों आती है उसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं कि डिफरेंट जो पार्ट्स होते हैं फ्लावर के। तो हमारे फर्स्ट टॉपिक हो जाएगा फ्लावर, और फिर हो जाएगा इसके कि स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर, है ना। सो यहाँ पर हम फ्लावर की जगह हम अपने हेडिंग लिखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर। फ्लावर का क्या स्ट्रक्चर, क्या स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर।
अब सबसे पहले हमें कैसे पता लगता है कि हम ट्रीज में, सॉरी ट्रीज में नहीं, जो हमारे लीफ होते हैं और फ्लावर में हमें अलग से पता लग जाता है कि हाँ भाई उस प्लांट पर, उस पौधे पर क्या है, फूल खिले हुए हैं। कैसे लगता है? उसकी विजिबिलिटी से। विजिबिलिटी कैसे? डिफरेंट कलर्स की, है ना, कि अलग-अलग कलर के फ्लावर होते हैं जो कि हमें दूर से ही नजर आ जाते हैं कि भाई हाँ उस plants पर या उस ट्री पर क्या है, फ्लावर्स आए हुए हैं। तो सबसे पहले हमें क्या दिखता है? उसका कलर। क्या दिखता है? कलर। वो कलर जो पार्ट होता है, कलरफुल जो पार्ट होता है फ्लावर का, उसे हम बोलते हैं पेटल्स। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों? उसे हम बोलते हैं पेटल्स। ये, ये, ये और ये दिख रहे होंगे ना आप। आप मान लीजिए आपके आसपास गार्डन वगैरह में आप अच्छे से जाकर फ्लावर को, आप मान लीजिए रोज का फ्लावर लिया आपने, उसको भी ऑब्जर्व करोगे कि जो बिल्कुल जिन्हें हम पंखुड़ियां भी बोलते हैं ना, फ्लावर की पंखुड़ियां होती हैं जो कलरफुल होती है। अब रोज है, रोज की किस कलर की होती है? रेड कलर की होती है। तो वो क्या है, उसकी पंखुड़ियां, उसको हम बोलते हैं पेटल्स। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये, ये रेड कलर का जो शो करें, ये क्या है हमारे, वो पंखुड़ियां हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, हम उनको बोलते हैं पेटल्स। क्या बोलते हैं? पेटल्स। अब पेटल्स का फंक्शन क्या होता है भाई? देखो सबसे पहले सुंदर दिखना, फ्लावर अच्छा दिखता है, फ्लावर कलरफुल होता बनता है इनसे। कलरफुल क्यों चाहिए? क्योंकि इस फ्लावर को क्या है, इंसेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है। क्या करना है? अट्रैक्ट। अट्रैक्ट किसके लिए? फॉर रिप्रोडक्शन के लिए, अपने और न्यू वंस को जनरेट करने के लिए, अपना जो रिप्रोडक्शन का उसको प्रोसेस है उसको आगे फर्दर कंटिन्यू करने के लिए उसको क्या है, इंसेक्ट्स वगैरह को क्या है, अपनी तरफ आकर्षित करना होता है। क्यों करना होता है? क्योंकि फ्लावर के अंदर ही फीमेल पार्ट भी होता है और मेल पार्ट भी होता है। ये आप यहां पर देख रहे हो, ये ओवेरी है। क्या है ये? ओवेरी। मैं लिख देता हूं यहां पर, क्या है ये? ओवेरी। ये क्या होती है? ये जो हमारे फ्लावर का क्या है, फीमेल पार्ट होती है। और यहां पर आप देख पा रहे होंगे ये वाले, ये क्या, ये इन्हें, ये हमारा होता है मेल पार्ट। क्या होता है? Male part. Male part इसको हम, इसको हम बोलते हैं हमारे, इसके अंदर क्या होता है, ये हमारे जो ये डेंट्रिकल्स दिख रहे हैं आपको, इसके अंदर हमारे ये आप देख रहे हैं ग्रीन कलर से ये बर्ड शो हो रही है, इसके ऊपर क्या होता है, पोलन ग्रेन्स होते हैं। इसके ऊपर क्या होते हैं, पोलन ग्रेन्स। तो पोलन, पोलन ग्रेन्स से क्या करते हैं वो पोलन ग्रेन्स, अब यहां से ये हमारा स्टिग्मा है। क्या है ये? स्टिग्मा।
क्या है? स्टिग्मा। अब पोलन ग्रेन्स को यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, इसे हम बोलते हैं हमारे एंथर। क्या बोलते हैं? एंथर। एंथर से स्टिग्मा तक जाने के लिए अब कुछ तो मोड चाहिए। अब क्या करते हैं, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करते हैं। अब इंसेक्ट आए, इंसेक्ट इनके ऊपर बैठे, यहाँ पर उनके बॉडी पर क्या चिपक गया, यहाँ से पोलन ग्रेन, जो कि क्या है, मेल पार्ट होते हैं। फिर वो वहाँ से उनके बॉडी से टच होकर फिर वो अगर वो स्टिग्मा के ऊपर बैठते हैं, जो इंसेक्ट हमारी, जैसे मान लीजिए मैक्सिमम फ्लावर्स के ऊपर क्या दिखती है हमें, हनी बीज, मधुमक्खियां ही दिखती हैं। तो वो क्या करती है, वो यहाँ पर बैठी और फिर पोलन ग्रेन्स हमारे यहाँ पर ड्रॉप हो जाते हैं और फिर ये, ये यहाँ से होते हुए हमारी ओवरी तक पहुंच जाते हैं। किसके थ्रू? ये होते हुए जाते हैं स्टाइल के, स्टाइल के। अब आप फिर क्या होता है, फिर प्रोसेस होती है हमारी कि पोलन ग्रेन्स यहाँ पर पहुंचे और फिर यहाँ पर रिप्रोडक्शन होके हमारे सीड्स बनते हैं। क्या बनते हैं? सीड्स, बीज। यहाँ पर आप दानेदार जो मैंने शो किए हुए हैं आप देख सकते हैं क्या है, सीड्स हैं। ये क्या है, एन-, एंथर से स्टिग्मा तक जो पोलन ग्रेन्स आए उनकी वजह से यहाँ पर ओवेरी बनी। और, और एक और बात, ओवेरी क्या आती है हमारा, ओवेरी ही आगे चलकर हमारा जब फ्लावर सूख जाता है, रिप्रोडक्शन कंप्लीट हो जाता है, तो ओवेरी का जो साइज है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है और ओवेरी हमारी फ्रूट के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। जो हमारे पेड़ों पर जो फल लगते हैं वो क्या होती है, हमारी जो प्लांट फ्लावर की ओवेरी पार्ट होता है उसी को हम अपना एज अ फ्रूट खाते हैं। तो क्या समझे कि पेटल्स, पेटल्स का क्या काम क्या था कि ये कलरफुल होते हैं और इंसेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। फिर हमारे आते हैं सेपल्स। क्या है? सेपल्स। यहां पर भी ये, ये ग्रीन कलर के जो लीफ टाइप देख रहे हो आप, क्या होते हैं? सेपल्स हैं। अब आप देखोगे जब आप ऐसी एक बड को देखना फ्लावर की, जो कि फ्लावर खिलने से पहले निकल के आती है ना, उसको आप देखोगे उसका, उस पर आपको कोई कलर नहीं दिखेगा, उसको आपके, आपको केवल ग्रीन कलर दिखेगा। और आप देखोगे कि एक लीफ लाइक पत्तों जैसी स्ट्रक्चर से वो बिल्कुल बंद होती है, क्लोज होती है और बाहर से बिल्कुल ग्रीन कलर की देखती है। रोज की बड देखना आप, क्या है, रोज की बड देखना, जिसे हम अपनी कली भी बोलते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये वही सेपल्स होते हैं। फिर हमारा जो बड होती है वो बड़ी होती जाती है, ओपन होने लगती है, तो हमारा जो फि-, जो पेटल्स है फ्लावर का मेन फ्लावर ओपन हो जाता है और ये सेपल्स उस फ्लावर के नीचे ही अपना बैंड हो जाते हैं। आमतौर पर कई फ्लावर्स में तो हमें दे-, दिखते भी नहीं, वो उसके नीचे ही छुप जाते हैं। तो ये क्या होते हैं, सेपल्स। ये ये क्या करते हैं, इनका मेन काम होता है कि हमारे जो पेटल्स हैं उनको भी प्रोटेक्ट करता है, उनको भी सपोर्ट करता है। क्या करता है, उनको भी सपोर्ट करता है, क्योंकि ये चारों तरफ से उसको बांध के रखता है। अगर ये हट जाए सपोर्ट के, फिर क्या हुआ, हमारे जो पेटल्स हैं वो टूटना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसलिए ये सपोर्ट भी करता है और तब तक फ्लावर खिलने के लायक नहीं बनता तब तक ये फ्लावर को क्लोज करके, मतलब उसको प्रोटेक्ट करके भी रखता है। ओके, फिर आते हैं हम अपने जो एंथर की तरफ। ये वाले आप देखोगे कि फ्लावर्स के अंदर बिल्कुल ऐसे हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं और उनके ऊपर येलोइश कलर के क्या होते हैं, छोटे-छोटे दाने प्रेजेंट होते हैं इनके ऊपर। ये, ये मैंने ग्रीन कलर से शो किए हुए हैं, इनके अंदर येलोइश टाइप के या अलग डिफरेंट टाइप्स के जो हैं पोलन ग्रेन जिन्हें हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनके ऊपर हमारे पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन। और ये पोलन ग्रेन जब यहां से यहां तक जाते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं हमारी पोलिनेशन। क्या बोलते हैं, पोलिनेशन। तो पोलिनेशन क्या प्रोसेस थी कि जिस, जिस प्रोसेस के थ्रू हमारा जो एंथर से जो हमारे पोलन ग्रेन्स हैं वो स्टिग्मा फिर स्टाइल से होते हुए ओवरी तक पहुंचते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं पोलिनेशन। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, उसे हम बोलते हैं पोलिनेशन। फिर चलो भाई हमारा पोलिनेशन हो गया, ये था हमारा स्टिग्मा। ये ओपन, ये एक मोटी सी बिल्कुल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है, बिल्कुल खोखली होती है बीच में से। इसका यही काम होता है कि पोलन ग्रेन्स को अपना कंटेन करके ओवरी तक नीचे पहुंचा देना। और यहाँ पर जो पोलन ग्रेन्स हैं फिर इसके साथ मिलकर हमारे जो सीड्स हैं, बीज हैं, उनको जन्म देते हैं। क्यों? क्योंकि फिर आगे वो बीज बढ़कर हम उनको उगाएंगे तो और भी ज़्यादा प्लांट उनसे उग पाएंगे। तो मेन पर्पस क्या होता है फ्लावर का, रिप्रोडक्शन के लिए, अपने नए अपनी वंश को बढ़ाने के लिए। इसी वजह से जैसे एनिमल्स रिप्रोड्यूस करते हैं, हम ह्यूमंस बींग्स अपने जो वंश, वंश है उसको आगे बढ़ाने के लिए रिप्रोड्यूस करते हैं, तो ऐसे ही plants भी अपना रिप्रोड्यूस करने के लिए फ्लावर की सहायता से अपना रिप्रोडक्शन जो प्रोसेस है उसको आगे कंटिन्यू करते हैं। तो ये थी हमारी ओवेरी। ओवेरी में क्या हुआ, फिर पोलन ग्रेन्स आए, यहाँ पर जो आपस में कंबाइन हुए, उससे क्या हुआ, जो हमारी ओवेरी है वो बढ़ना स्टार्ट हो गई। फूल हमारा फिर जो कलरफुल है ये सूखने लग जाता है, तो ओवेरी, ओवेरी का साइज इंक्रीज होने लगता है। क्यों? क्योंकि अंदर उसके अंदर जो बीज हैं वो भी बड़े हो रहे हैं और उसको बीज को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारा क्या है, ओवेरी बड़-, बड़ी होने लग जाती है। और फिर क्या करते हैं, यही आगे जाकर फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है।
किसमें? फ्रूट में, जिसको हम अपना फिर खाते हैं। तो वो फ्रूट क्या होती है? वो जो फ्लावर का फीमेल पार्ट होती है ओवेरी, वो वही आगे जाकर फ्रूट बनती है और उसको हम अपना फिर खाते हैं। सो आई होप आपको बिल्कुल जो फ्लावर का जो क्या क्या पर्पज होता है, क्या क्या उसका स्ट्रक्चर होता है, अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। तो एक बार फिर से रिकॉल करते हैं क्या क्या हमने जो ट्रीज हैं उसके बारे में पढ़ा कि कितने टाइप्स के plants होते हैं, फिर कित-, फिर उनके लीव्स के बारे में, उनके स्टेम्स के बारे में पढ़ा, उनकी रूट्स के बारे में पढ़ा, और अब क्या पढ़ा, फ्लावर्स के बारे में। आप देख रहे होंगे कि अब वैसे तो आपने देखा हो कि बिल्कुल plants को दूर से देखा, एक सिंपल से plants दिखते हैं, लेकिन क्या आपको पता था कि जो हमारे plants होते हैं, ट्रीज होते हैं, उनके अंदर इतने अच्छे से चीज़ें ऑर्गेनाइज की जाती हैं, उनके फंक्शंस कितने अच्छे से, कैसे photosynthesis ऊपर लीव्स में होती है, कैसे पानी बिल्कुल जड़ों से ऊपर पत्तों तक पहुंचता है, ये सारी प्रोसेस किसने डिज़ाइन की है? हमारी नेचर ने। तो नेचर में बहुत ज़्यादा क्या है, पावर होती है। वो देखो कैसे कैसे उसने सिस्टम सेट कर रखे हैं कि उसको पता था कि ऐसे ऐसे होकर ओवेरी बनेगी, ओवेरी से फिर फ्रूट बनेगा और फ्रूट, फ्रूट्स बहुत सारे एनिमल्स का खाना भी बनेगा। तो नेचर ने सब कुछ सेट किया हुआ है, तो नेचर को बचाना हमारा कर्तव्य है। इसीलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि नेचर को बचाएं, जितना हो सके plants लगाएं। हालांकि अगर लगा नहीं पाए तो plants को प्लीज काटिए भी मत। क्या है, लगा नहीं पा रहे हो तो plants को कम से कम बचाने की तो कोशिश कर सकते हो। और मैं तो कहूँगा कि जितना हो सके आप क्या है plants को उगाए, क्योंकि आप देखा होगा कि plants कितने हेल्पफुल हैं हमारे जो इकोसिस्टम को, हमारे इन्वायरमेंट को क्लीन करने में, इन्वायरमेंट को, नेचर का जो बैलेंस है उसको बनाए रखने में हमारे ट्रीज का ही मेन रोल होता है। सो स्टूडेंट्स, फिलहाल वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी जो बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन है उनको डिस्कस करने वाले हैं। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक बात, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब करना चैनल को, आपका अपना चैनल Edumania। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक have a good day and good bye.